नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ square of two and three digit numbers. जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा था, टू डिजिट का अगर कोई नंबर दिया हुआ है उसका square आप आसानी से कर सकते हैं, लेकिन वो नंबर बेसिकली हंड्रेड के पास थे, तो इस वजह से उनका square आप बहुत फास्ट कर पाए थे। अगर कोई नंबर छोटा है टू डिजिट में तो उसका किस तरीके से आप square निकालेंगे, तो आइए जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल फोर्टी सिक्स का square आपको निकालना है, तो ये हंड्रेड से तो काफ़ी पीछे है, तो हंड्रेड से काफ़ी पीछे है, तो उस केस में आपको यहाँ पर फिफ्टी फोर का डिफरेंस है, फिफ्टी फोर का square पता होना चाहिए, तो अगेन वो एक प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इस केस में आपको बेस छोटा लेना होगा, तो यहाँ पर मैंने मान लिया बेस है फिफ्टी, तो बेस फिफ्टी है तो इसे मैं लिख सकता हूँ हंड्रेड बाई टू, ठीक है। तो फिफ्टी से ये कितना डिफरेंस है, फोर, तो माइनस फोर, तो कितना आ जाएगा फोर्टी टू, ठीक है, फोर्टी टू होगा। इसका square का क्या आपने लिखा, दैट इज सिक्सटीन। बेस मैं हंड्रेड लेके चल रहा हूँ, टू डिजिट में लिखूंगा इधर, कोई दिक्कत नहीं। फोर्टी टू है तो फोर्टी टू अभी हमने बेस फिफ्टी के हिसाब से आया है, वैसे बेस हंड्रेड में बनाना है तो अपॉन टू करना होगा, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन और इधर से sixteen. This will be the answer. निकाल सकते हैं। अगर मान चलिए फिफ्टी टू का कोई नंबर है तो ये प्लस टू है, बेस फिफ्टी से ही कर रहा हूँ इसे, तो फिफ्टी फोर, टू का square zero four and divide by two, twenty seven four, twenty seven zero four निकल आया, आसानी से निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए थर्टी सिक्स का square मेरे को करना है तो बेस फिफ्टी पे ले रहा हूँ, माइनस फोर्टीन होगा, ट्वेंटी टू, फोर्टीन का square आप करोगे वन नाइन सिक्स। अब यहाँ थ्री डिजिट नहीं ले सकते तो इसे अभी नहीं इसे ले जाना होगा इधर, सबसे पहले ट्वेंटी टू को करस्पॉन्डिंग टू हंड्रेड करना होगा। ये बेस फिफ्टी पर आपने सॉल्व किया अभी, तो बेस फिफ्टी के हिसाब से आया है, तो हंड्रेड के लिए क्या करना होगा, हंड्रेड बाई टू करूँगा तो ये बाई टू हो जाएगा, तो इलेवन वन नाइन्टी सिक्स। अब वन को आप इधर ले जाएंगे तो जाएगा वन टू नाइन सिक्स। इस चीज़ का थोड़ा आपको याद रखना है। इधर से जो कैरी है उसका एडजस्टमेंट जब होगा जब ये बेस हंड्रेड में आप इसे कन्वर्ट कर लेंगे, इस चीज़ का आपको याद रखना है। तो थर्टी सिक्स का square जो मैंने बेस फिफ्टी से किया है, आप चाहें तो इसे बेस थर्टी से भी कर सकते हैं। बेस थर्टी से किस तरीके से होता, थर्टी सिक्स का square मैं करना चाह रहा हूँ, बेस थर्टी लेना चाह रहा हूँ, तो थर्टी मैं कह सकता हूँ थ्री इंटू टेन। तो इस केस में मेन जो बेस टेन होगा, यहाँ पर हंड्रेड था, याद रखिएगा ये, तो थर्टी सिक्स है, थर्टी से प्लस सिक्स है, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू और सिक्स का square थर्टी सिक्स। अब यहाँ पर दो डिजिट नहीं आएंगे, थर्टी सिक्स because base ten है तो सिक्स ही आएगी डिजिट और थ्री है वो कैरी हो जाएगा। अभी इस कैरी को भी आप यहाँ पर ऐड नहीं कर सकते, फोर्टी टू को पहले बेस टेन के करस्पॉन्डिंग बनाना होगा, बिकॉज ये बेस थर्टी के हिसाब से आया हुआ है, तो थ्री से मल्टीप्लाई मैं करूँगा इसमें, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। और यहाँ से जो थर्टी सिक्स तो थ्री इधर पहुँच जाएगा, तो इसे आप लिख सकते हैं वन टू नाइन और इधर से six six, this will be the answer.
तो आप देख सकते हैं वन टू नाइन सिक्स वही आ रहा है। तो आप बेस फिफ्टी से भी कर सकते हैं, बेस थर्टी से, आप अपने हिसाब से इसे कर सकते हैं, आंसर एक ही आएगा। मैंने सपोज कोई थ्री डिजिट का नंबर ले लिया, फोर जीरो टू है, इसका square करना चाह रहा हूँ, तो इस केस में मेरे को बेस क्या लेना चाहिए, फोर हंड्रेड लेना चाहिए, that is equal to four into hundred. तो फोर हंड्रेड से ये कितना ज़्यादा है, टू, तो प्लस टू किया तो फोर जीरो फोर और टू का square आप करेंगे जीरो फोर, ठीक है। अब बेस हंड्रेड के करस्पॉन्डिंग बनाएंगे, मल्टीप्लाई बाई फोर, तो that is equal to one six one six और जीरो फोर इधर से आ जाएगा zero four. This will be the answer. तो I think ये आपको समझ में आया होगा, आप कर पाएंगे square किसी भी दो डिजिट का या तीन डिजिट का नंबर हो। Thank you.